Good morning dear students, Saurabh sir की ऑनलाइन एसएसटी की क्लास में आप सभी का स्वागत है। आज हम क्लास सेवेंथ का जो चैप्टर नंबर फिफ्टीन है, जिसका नाम है मौलिक अधिकार, कर्तव्य और नीति निर्देशक सिद्धांत, fundamental rights, duties and directive principle, इसको आज इस वीडियो के माध्यम से पढ़ेंगे। तो आइए ज़्यादा समय न लेते हुए पाठ की ओर चलते हैं। लिखा है, भारत के संविधान में भारत को एक लोकतांत्रिक समाजवादी पंथ निरपेक्ष राज्य कहा गया है तथा भारत के नागरिकों को समानता, स्वतंत्रता एवं न्याय दिलाने का संकल्प दिया गया है। इन उद्देश्यों की प्राप्ति के लिए भारत के संविधान में मौलिक अधिकारों, कर्तव्यों और नीति निर्देशक सिद्धांतों का समावेश किया गया है। मौलिक अधिकारों की प्राप्ति के लिए संविधान सभी नागरिकों को न्यायिक सुरक्षा प्रदान करता है, क्योंकि यदि इन मौलिक अधिकारों का किसी भी स्तर पर हनन होता है तो व्यक्ति उसकी सुरक्षा के लिए न्यायालय में जा सकता है। आइए जानते हैं मौलिक अधिकार। अच्छे जीवन और आत्मविश्वास के लिए अधिकार अत्यधिक आवश्यक हैं। एक लोकतांत्रिक देश होने के नाते भारत अपने नागरिकों को कुछ ऐसे विशेष अधिकार प्रदान करता है जिन्हें मौलिक अधिकार कहते हैं। इन्हें मौलिक अधिकार इसलिए भी कहा जाता है क्योंकि ये अधिकार देश के सभी नागरिकों को, चाहे वे किसी जाति, समुदाय, धर्म या लिंग से प्राप्त हों, ठीक है, तो मौलिक अधिकार जो होते हैं वो सभी के लिए होते हैं, सभी के लिए, जितने भी इस देश के नागरिक हैं उन सभी के लिए मौलिक अधिकार होते हैं। लास्की के अनुसार अधिकार सामाजिक जीवन की वे बुनियादी शर्तें हैं जिनके बिना कोई भी नागरिक अपनी अनुकूलतम स्थिति में रहने का प्रयास नहीं कर सकता। भारतीय संविधान में निम्नलिखित छह मौलिक अधिकारों की व्याख्या की गई है। नंबर एक आता है समता का अधिकार, अनुच्छेद 14 से 18 में इसकी बात कही गई है। स्वतंत्रता का अधिकार अनुच्छेद उन्नीस सौ उन्नीस से 22 तक बताया गया है। शोषण के विरुद्ध अधिकार 23 और 24 में कहा गया है। धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार अनुच्छेद 25 से 28 में कहा गया है। संस्कृति एवं शिक्षा का अधिकार अनुच्छेद 29 से 30 में। संवैधानिक उपचारों का अधिकार अनुच्छेद 32 में। इन अधिकारों का अत्यधिक महत्व है, जैसे ये अधिकार जीवन को सुखमय और जीने योग्य बनाते हैं। नंबर दो, ये अधिकार सरकार की स्वेच्छाचारी प्रकृति पर नियंत्रण रखते हैं। ये अधिकार वाद योग्य हैं और किसी भी नागरिक को इनसे वंचित नहीं किया जा सकता। ये अधिकार नागरिकों को सुरक्षा प्रदान करते हैं। ये पद, स्थिति एवं अवसर की समानता भी प्रदान करते हैं। फिर नंबर एक आता है समानता का अधिकार। नंबर एक, समानता का अधिकार। भारतीय संविधान में सभी नागरिकों के लिए पहला अधिकार समता का अधिकार है। कानून के समक्ष सभी नागरिक समान है। सभी नागरिकों को समान अपराध के लिए समान दंड का प्रावधान है। कानून, धर्म, लिंग, जाति तथा रंग और मत के आधार पर कोई भेदभाव नहीं करता है। कानून सबकी बराबर रक्षा करता है। यद्यपि राज्य महिलाओं, बच्चों, अनुसूचित जातियों, अनुसूचित जनजातियों, अल्पसंख्यकों तथा अन्य पिछड़े वर्गों के उत्थान के लिए कुछ विशेष कानून बना सकता है। संविधान ने अस्पृश्यता को समाप्त कर दिया है। अस्पृश्यता अर्थात छुआछूत जिसको कहते हैं। अब अस्पृश्यता कानून द्वारा दंडनीय अपराध है। हमारे संविधान ने लैंगिक और शिक्षा संबंधी उपाधियों को समाप्त कर दिया है। किसी भी परिवार में लड़के और लड़की में भेदभाव नहीं किया जा सकता। नंबर दो आता है स्वतंत्रता का अधिकार। इस अधिकार के अंतर्गत निम्नलिखित स्वतंत्रताओं के अधिकार हैं कि प्रत्येक व्यक्ति को भारत के किसी भी भाग में रहने का अधिकार प्राप्त है। चाहे आप यूपी में रहें, चाहे आप मुंबई में रहें, चाहे आप दिल्ली में रहें, चाहे आप कर्नाटक में रहें, चाहे चेन्नई में रहें, कहीं भी रह सकते हैं। देश के किसी भी भाग में आप रह सकते हैं, आप पर कोई कुछ भी नहीं कह सकता। कोई भी व्यक्ति संस्था या संघ बना सकता है। कोई भी व्यक्ति हो, वो अपना संस्था अपनी बना सकता है, अपना संघ बना सकता है। प्रत्येक व्यक्ति भारत के किसी भी भाग में स्वतंत्रता पूर्वक भ्रमण कर सकता है। ठीक है, किसी भी भाग, भारत के 28 राज्यों में आप कहीं भी स्वतंत्रता पूर्वक भ्रमण कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि आप यूपी में रहते हैं तो चेन्नई जाएँगे तो वहाँ भगा दिए जाएँगे, या बंगाल जाएँगे तो वहाँ भगा दिए जाएँगे, या उत्तराखंड जाएँगे तो वहाँ भगा दिए जाएँगे। ऐसा कुछ नहीं है, सभी को स्वतंत्रता पूर्वक घूमने का अधिकार दिया गया है। प्रत्येक व्यक्ति कहीं भी नौकरी या व्यवसाय कर सकता है। इन अधिकारों के माध्यम से शिक्षा के अधिकार सहित प्राण तथा दैहिक स्वतंत्रता के संरक्षण का अधिकार भी है। कोई भी व्यक्ति अहिंसात्मक बिना हथियार के क्या कर सकता है? जनसभा कर सकता है। कोई भी व्यक्ति लिखकर या बोलकर अपने विचार व्यक्त कर सकता है। फिर आता है नंबर तीन, शोषण के विरुद्ध अधिकार। यह अधिकार महिलाओं, बच्चों और गरीबों को शोषण से बचाने का लक्ष्य रखता है। हमारा संविधान मनुष्यों के खरीदने और बेचने पर प्रतिबंध लगाता है। अर्थात हमारे संविधान में मनुष्यों को अब खरीद बेच नहीं सकते। पहले क्या था, मनुष्य भी खरीदे और बेचे जाते थे। अर्थात दास प्रथा पर रोक लग गई है। यह बेगार तथा बंधुआ मजदूरी पर भी प्रतिबंध लगाता है। बेगार अर्थात फ्री में जो मजदूरी की जाती है, दिन भर मजदूरी करते हैं, बेगार जिसको कहते हैं। और बंधुआ मजदूरी कि एक आदमी ने आपको मजदूरी पे रख लिया तो आप उसी के यहाँ ज़िंदगी भर मजदूरी करते हैं, ऐसा बंद कर दिया गया है। संविधान के अनुसार चौदह वर्ष से कम आयु के बच्चों को फैक्ट्रियों, खदानों और अन्य खतरनाक नौकरियों में नहीं लगाना चाहिए। बाल श्रम के विरुद्ध कानून भी बनाए गए हैं, क्योंकि बच्चे हमारे समाज की पूंजी हैं, इसलिए उन्हें शिक्षा प्राप्त करने और अच्छे वातावरण में रहने का पूर्ण अधिकार होना चाहिए। सरकार ने महिलाओं को शोषण से बचाने के लिए भी कुछ विशेष कानून बनाए हैं। नंबर चार आती है धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार। भारत एक पंथ निरपेक्ष राज्य है, अर्थात प्रत्येक नागरिक को अपने धर्म का पालन करने की स्वतंत्रता है। प्रत्येक व्यक्ति को अपने धर्म के अनुसार पूजा, उपासना और प्रचार करने का अधिकार है। सरकार की दृष्टि में सभी धर्म समान हैं, अर्थात किसी भी धर्म को किसी धर्म से अधिक वरीयता नहीं दी जा सकती। संविधान में ऐसा प्रावधान इसलिए किया गया है जिससे सभी धर्मों के लोग एक दूसरे के धर्म का सम्मान करते हुए आपस में मिलजुल कर रह सकें। संस्कृत और शिक्षा का अधिकार। यह अधिकार अल्पसंख्यकों के अधिकारों की रक्षा करता है। प्रत्येक समुदाय को अपनी भाषा, लिपि और संस्कृत की रक्षा करने का अधिकार है। यह लोगों के समूह को शैक्षिक संस्थाएँ स्थापित करने और संचालित करने के अधिकार को भी मान्यता देता है। भारत के संविधान में 22 भाषाओं को मान्यता दी गई है तथा हिंदी को राष्ट्रभाषा घोषित किया गया है। 22 भाषाएँ कौन कौन सी हैं? असमिया, बंगला, बोडो, डोगरी, गुजराती, हिंदी, कन्नड़, कश्मीरी, कोंकणी, मराठी, मैथिली, मलयालम, मणिपुरी, नेपाली, उड़िया, पंजाबी, संस्कृत, संथाली, सिंधी, तमिल, तेलुगु और उर्दू। फिर आता है संवैधानिक उपचारों का अधिकार क्या होता है? नागरिकों को अधिकार देना ही पर्याप्त नहीं है, यह देखना भी उतना ही महत्वपूर्ण है कि सरकार हमारे अधिकारों की रक्षा और सम्मान करे। इसके लिए संविधान में यह प्रावधान किया गया है कि यदि किसी व्यक्ति के मौलिक अधिकारों का हनन होता है तो वह व्यक्ति इसके विरुद्ध न्यायालय या सर्वोच्च न्यायालय में जा सकता है। इसी अधिकार को संवैधानिक उपचारों का अधिकार कहते हैं। यदि किसी नागरिक को सरकार द्वारा मौलिक अधिकार नहीं दिया जाता अथवा किसी कारण सरकार उसके विरुद्ध शक्ति का न्यायपूर्ण प्रयोग करती है तो ऐसी स्थिति में वह न्यायालय की शरण में जा सकता है।
फिर आता है मौलिक कर्तव्य। अधिकारों और कर्तव्यों का अटूट संबंध है। ये एक ही सिक्के के दो पहलू हैं। संविधान के मूल स्वरूप में मौलिक कर्तव्यों पर कोई अनुच्छेद नहीं थे। इन्हें उन्नीस सौ छिहत्तर ईस्वी में पारित किए गए बयालीसवें संविधान संशोधन में सम्मिलित किया गया है, क्योंकि अधिकार और कर्तव्य का चोली दामन का साथ है। यदि हम अपने मौलिक कर्तव्यों से विमुख होते हैं तो संभव है कि इससे अन्य व्यक्तियों के मौलिक अधिकारों का हनन हो। उदाहरण के लिए, यदि हमें जीने का पूर्ण अधिकार है तो हमारा यह कर्तव्य है कि हमें दूसरों को भी जीने देना है। अर्थात ये नहीं है कि हमको तो अधिकार प्राप्त है, हम दूसरे का अधिकार छीने ले रहे हैं, है ना। कोई घर बना रहा है तो हम उसको डांट रहे हैं, मार रहे हैं, ये नहीं। स्वतंत्रता का अधिकार आपको भी है तो दूसरे को भी है। ये नहीं कि आपको स्वतंत्रता का अधिकार है, आप किसी को मारने तोड़ने लगते हैं, किसी को कुछ कहने लगते हैं। तो ये क्या है, हमें क्या होता है, कानून में कानून के अनुसार ही चलना होता है। हमें खुद जीना पड़ता है और दूसरों को भी उसी तरीके से। जैसे आपको यदि कोई, कोई कुछ कह दे तो बुरा लगता है, तो अगर आप भी अगर किसी को कुछ कहेंगे तो बुरा ही लगेगा। तो इसी प्रकार से खुद भी जिए, कर्तव्य है कि हमें दूसरों को भी जीने देना है। यदि इस प्रकार यदि हमें स्वतंत्र अभिव्यक्ति का अधिकार है तो हमारा यह अधिकार कर्तव्य भी है कि हम दूसरों की स्वतंत्रता की अभिव्यक्ति में बाधक न बने। मौलिक अधिकारों को संविधान में एक आचार संहिता के रूप में सम्मिलित किया गया है और प्रत्येक नागरिक से यह आशा की जाती है कि वह इस आचार संहिता का पालन करे। यदि किसी मौलिक कर्तव्य के पालन न करने से किसी अन्य शक्ति के मूल अधिकार का हनन नहीं हो रहा है तो इसे कानून द्वारा दंडनीय अपराध माना जाएगा। इसका मुख्य उद्देश्य लोगों में देशभक्ति की भावना को बढ़ावा देना है। इनके उद्देश्यों में संप्रभुता और एकता की रक्षा करना, विभिन्न कल्याणकारी गतिविधियों को चलाने में सहायता करना तथा आपसी सद्भाव के आदर्शों को बढ़ावा देना भी है। व्यक्तिगत रूप से नागरिकों को स्वानुशासन के निश्चित मानकों का पालन करना तथा दूसरे के अधिकारों का आदर करना चाहिए। संविधान में निम्नलिखित मौलिक कर्तव्य हैं, देखिए कौन-कौन से। हमें संविधान, राष्ट्रध्वज तथा राष्ट्रगान का सम्मान करना चाहिए। नंबर दो, उत्कृष्टता के लिए प्रयास करने चाहिए। नंबर तीन, सामाजिक संस्कृति की समृद्ध विरासत को सुरक्षित रखना चाहिए। ये नहीं है कि आप ताजमहल देखने जा रहे हैं, उस पर ईंटा मारकर भाग आते हैं, ठीक है। जो सामाजिक संस्कृतियां हैं, समृद्ध जितनी विरासतें हैं, पुराने स्थल हैं, इन सबको क्या करना है, इनकी रक्षा करनी है। सार्वजनिक संपत्ति की रक्षा करनी चाहिए तथा हिंसा का परित्याग करना चाहिए। देश की रक्षा करनी चाहिए और राष्ट्रीय सेवा करनी चाहिए। भारत की संप्रभुता, एकता और अखंडता को अक्षुण्ण रखना चाहिए। स्वतंत्रता आंदोलन के आदर्शों को अपने मन में सजो कर रखना चाहिए। समरसता और भाईचारे को बढ़ावा देना चाहिए। वैज्ञानिक दृष्टिकोण और मानवीयता को विकसित करना चाहिए। प्राकृतिक पर्यावरण की भी रक्षा करनी चाहिए। राज्य के नीति निर्देशक तत्व देख लीजिए। जिस समय हमारे देश ने स्वतंत्रता प्राप्त की, उस समय हमारे देश का सामाजिक एवं आर्थिक जीवन अत्यधिक दयनीय अवस्था में था। उस समय हमारे संविधान निर्माताओं ने यह महसूस किया, यदि भारत को प्रगति करानी है तो गरीबों, निरक्षरों और पिछड़े वर्गों की दशा सुधारनी होगी, क्योंकि उस समय हमारे देश में आर्थिक असमानताएँ थीं, सामाजिक भेदभाव, गरीबी, अशिक्षा और बेरोजगारी जैसी अनेक समस्याएँ मौजूद हैं। इन सभी समस्याओं के निराकरण से ही देश समृद्धि के युग की ओर जा सकता था। इसलिए उन्होंने लोगों की राजनीतिक, आर्थिक और सामाजिक स्थिति में सुधार के लिए संविधान में कुछ मार्गदर्शक बिंदु भी शामिल किए थे। इन मार्गदर्शक बिंदुओं को नीति निर्देशक तत्व कहते हैं। संविधान निर्माता चाहते थे कि केंद्र सरकारें एवं राज्य सरकारें अपनी नीतियाँ इन सिद्धांतों के आधार पर बनाएँ, जिससे सभी नागरिकों का कल्याण हो सके तथा देश का सामाजिक और आर्थिक विकास हो सके। नीति निर्देशक सिद्धांत संविधान के चौथे खंड में दिए गए हैं। इनकी सूची बहुत लंबी है, परंतु कुछ प्रमुख नीति निर्देशक सिद्धांत निम्नलिखित हैं। नंबर एक देखते हैं, समाज के कमजोर वर्गों, विशेषतः अनुसूचित जातियों और अनुसूचित जनजातियों के हितों की रक्षा होनी चाहिए। महिलाओं और पुरुषों को समान कार्य के लिए समान वेतन मिलना चाहिए। चौदह वर्ष तक की आयु के बच्चों के लिए निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा उपलब्ध कराई जानी चाहिए। सरकार नागरिकों के स्वास्थ्य सुधार लाने का प्रयास करे। नशीले पदार्थ और नशीली दवाओं पर पूर्ण प्रतिबंध लगाना चाहिए। धनी और निर्धन के बीच के अंतर को कम करना चाहिए। अर्थात सरकार का यह कर्तव्य है कि धन को कुछ व्यक्तियों के हाथों में केंद्रित होने से रोके। यह नीति निर्देशक सिद्धांत एक ऐसे समाज की स्थापना करना चाहते हैं जहां सभी नागरिकों को जीविकोपार्जन के पर्याप्त साधनों हेतु आवश्यक सुविधाएं व स्थितियां प्राप्त हो सकें। नंबर छः, ग्राम पंचायतों को पर्याप्त शक्ति प्रदान की जाए। नंबर सात, ऐतिहासिक स्मारकों की सुरक्षा करना। नंबर आठ, राज्यों को हस्तकलाओं तथा कुटीर उद्योगों को बढ़ावा देना। नंबर नौ, गाय और अन्य दुधारू पशुओं के वध पर रोक लगानी चाहिए। नंबर दस, जंगली जंगलों तथा जंगली जानवरों की सुरक्षा होनी चाहिए। ये राज्य के नीति निर्देशक तत्व हैं, इनमें दस ही दिए गए हैं, लेकिन इनकी लिस्ट बहुत ही लंबी है।
इन सिद्धांतों के विषय में यह जान लेना अति आवश्यक है कि ये सिद्धांत एक प्रकार से मौलिक कर्तव्यों की भांति हैं, क्योंकि यदि इन सिद्धांतों को लागू नहीं किया जाता है तो इन्हें न्यायालय में चुनौती नहीं दी जा सकती है। तो सभी बच्चे, आज के लिए बस इतना ही। That's all, thank you.